हाँ गुड मॉर्निंग बाबू। और class-9 ध्यान दो। जैसा कि पिछले क्लासेस में हम लोगों ने 3.4 को सेल्फ से किया था, इसको खुद से जानने समझने का प्रयास किया गया था। मैंने खुद से का संदर्भ यहाँ तुम लोग से है, मैंने तुम लोग से करवाया था इसको क्लास में। और इसमें मैक्सिमम बच्चे, कुछ बच्चों को अगर छोड़ दिया जाए तो रेस्ट सभी बच्चों ने अच्छा परफॉर्म किया था। और मैं जस्ट इस पर वीडियो बना रहा हूँ और इसको तुम देखो समझो और डेफिनेटली तुम्हें समझ में आएगी। तो हम लोग चर्चा करते हैं इस पर। देखो इसमें जो 3.4 है, भारतीय संविधान का जो बनना, guiding value of the Indian constitution, तो इसमें आ, सबसे पहला है कि भारतीय संविधान के कौन से वो हमारे बेसिक हमारे वैल्यूज़ हैं जिसको हम लोग बुनियादी मूल्य कहते हैं, है ना। तो इसमें दे रहा है कि in this book we shall study the exact provision of the constitution on different subject. इस किताब में दे रहा है कि भारतीय संविधान से संबंधित विभिन्न प्रावधानों का हम लोग अध्ययन करेंगे, जहाँ पर ये जानने की कोशिश की जाएगी कि संविधान के पीछे का फिलॉसफी क्या है, है ना। At this stage let's begin by understanding the overall philosophy of what our constitution is all about. मतलब इससे जानने का, जानने समझने के साथ ही इसके पीछे के फिलॉसफिकल चीज़ों का भी हम अध्ययन कर सकते हैं कि कौन सी ऐसी फिलॉसफी थी, कौन से ऐसे दर्शन थे हमारे जो इस संविधान को बनाने में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिए। ठीक है, इसमें दे रहा है कि यह काम हम दो तरीक़ों से कर सकते हैं, जिसमें अपने नेताओं से के संविधान संबंधी विचार पढ़कर हम इस बात को समझ सकते हैं, परंतु हमारे संविधान स्वयं अपने दर्शन के बारे में जो कहते हैं उसे पढ़ना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। संविधान की प्रस्तावना यही काम करती है। आइए हम लोग इस पर बारी बारी से गौर करते हैं, देखते हैं, समझते हैं। तो देखो इसमें आ, हाँ, इसमें है क्या कि इसमें दो चीज़ों की बात कर रहा है कि अगर हम आ, इसके ओवरऑल कॉन्स्टिट्यूशनल जो फिलॉसफी की जो बातें हम लोग कर रहे हैं, इसके पीछे के दर्शन को जब हम जानने समझने का प्रयास कर रहे हैं, तो इसमें दो बुनियादी चीज़ों का जिक्र किया जा रहा है, और जिसमें हाँ जिसमें दो बातों का स्पष्ट ज़िक्र किया गया है। एक है हमारा नेताओं के विचार, है ना? तो नेताओं के विचार में जैसे कि संविधान हमारे बन रही थी तो उसके संचालन में बहुत सारे लोग थे, उसके ड्राफ्टिंग करने में बहुत सारे लोग लगे थे। हमारे देश का झंडा किस प्रकार का होगा, कमज़ोर तबकों के लिए कौन से कानून हमारे बनेंगे, तो ये सभी अलग-अलग तरीके से इस कार्य में लगे हुए थे और काफ़ी हद तक, है ना, संविधान के बनाने को लेकर के उनके पास में जो अपने व्यक्तिगत विचार थे हमारे, है ना, तो ये एक बहुत बड़ा महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है। जैसा कि फिलोसफी में मैंने तुमको बोला भी है कि जो सेल्फ से जो अपना रियलाइजेशन करते हैं, सेल्फ से जो ज्ञान का हमारा उद्भव होता है, जो ज्ञान का हमारा स्रोत होता है, वो हमारे फिलोसफिकल टर्म में आते हैं। तो इसमें देखो, अगर नेताओं की अगर हम बात करें तो एक गांधी के सपनों का भारत, है ना, दूसरा अंबेडकर के विचारों को इसमें डालने का प्रयास किया है, मैं एक एक करके सबको करने का प्रयास करूँगा। और तीसरा हमारा है जवाहरलाल नेहरू के विचारों को इसमें डालने का प्रयास किया है। इसके अलावा और भी ऐसे हमारे हैं जो संविधान निर्माण के लिए बहुत महत्वपूर्ण रोल प्ले करते हैं, जिसमें नाम है तुम्हारा, यहाँ पर बॉक्स में किनारे देखो बनाए हुए हैं, ये के एम मुंशी के बारे में जिक्र कर रहा है, कन्हैयालाल मानिकलाल मुंशी। ये गुजरात से थे, ये एक लॉयर थे, वकील थे, इतिहासकार भी थे, भाषाविद भी थे। इसके बाद में केंद्रीय मंत्रिमंडल में जगह भी इनको मिली और स्वतंत्र पार्टी के संस्थापक भी थे, है ना। बाद में यही स्वतंत्र पार्टी अपोजिशन का भी रोल प्ले की। फर्स्ट टाइम भारत में पहली बार आ, कोई ऐसी राजनीतिक पार्टी रही जो अपोजिशन में बैठी, तो ये के एम मुंशी की स्टेबल पार्टी जो थी हमारी स्वतंत्र पार्टी, ये उसमें इसका नॉमिनेशन हुआ था। इसके अलावा बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का इसमें जिक्र कर रहा है। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के तो खैर कहना ही नहीं, ड्राफ्टिंग कमेटी के मेंबर भी थे, एक बहुत बड़े सामाजिक क्रांतिकारी चिंतक थे। जातिगत बंटवारे और भेदभाव के खिलाफ अग्रणी आंदोलन में भी हिस्सा लेते रहे और बाद में स्वतंत्र भारत के पहली सरकार में उनको कानून मंत्री भी बनाया गया और बाद में इन्होंने रिपब्लिक पार्टी ऑफ इंडिया का भी एस्टेब्लिशमेंट किया था। श्यामा प्रसाद मुखर्जी, है ना, पश्चिम बंगाल से ये इनका संबंध है। ये अंतरिम जो सरकार बनी थी उसमें उद्योग और आपूर्ति मंत्री बनाया गया था इनको। ये शिक्षाविद हैं, वकील भी थे और हिंदू महासभा में ये सक्रिय थे। 1907 का जो हिंदू महासभा बना था उसके सक्रिय सदस्यों में से ये थे। बाद में इन्होंने ही भारतीय जनसंघ की स्थापना की, जो बाद में आ, आ, ये भारतीय जनता पार्टी भी हमारी बनी। तो ऐसे हमारे आ, इसके बाद में एक साइड और जाओगे तो ये दोनों साइड्स में तुम्हारा दिए हुए हैं। तो ये ये लोग हैं जो मेन पर्सन है जिन्होंने भारतीय संविधान में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। और एक तुम्हारा इसमें देख लेना है कि जो संविधान के कंटेंट खुद में क्या कहते हैं, जो पिछले दिन हम लोगों ने चर्चा किया था कि हम भारत के लोग, है ना, भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए, है ना, तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त कराने के लिए तथा उसमें सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली, है ना, बंधुता को बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्पित होकर छब्बीस संविधान सभा को आज हम छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, है ना, जिसमें मिति माघ शुक्ल सप्तमी संवत 2006 विक्रमी, विक्रम संवत के हिसाब से एतद द्वारा भारतीय संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मअर्पित करते हैं। तो देखो, एक तो नेताओं के जो प्रॉमिसेस हमारे हो गए, नेताओं के जो सपने हो गए, वादे हो गए हमारे, उसके अकॉर्डिंगली। और दूसरा कह रहा है कि संविधान में निहित जितने भी प्रोविजंस थे ये भी हमारे एक फिलोसफिकल बेस प्रोवाइड करते हैं, जिसमें आ, ये जहाँ पर मैंने अभी इसको पढ़ा है, इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बनाएंगे। आज हम नेताओं पर ही फोकस करेंगे, जिसमें देखोगे तुम लोग पेज नंबर 51 में दिए हुए हैं आ, आ, ये प्रियम्बल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, जिसमें सारे छोटे छोटे वर्ड को ना डिफाइन करने का प्रयास हमारा किया गया है। जैसे we the people of India, हम भारत के लोग, भारत को, उसको डिफाइन करने का प्रयास किया गया। इसके बाद में सब रीजन की जो बातें की गई हैं, सोशलिस्ट क्या होता है, सेकुलर क्या होता है, डेमोक्रेटिक क्या होता है, रिपब्लिक क्या होता है, जस्टिस क्या होता है, लिबर्टी क्या होती है, इक्वलिटी क्या होती है और फ्रेटर्निटी क्या होती है। तो ये जितने भी वर्ड तुमको दिखाई दे रहे हैं, ये सब अपने आप में एक फिलोसफिकल बेस प्रदान करते हैं हमारे किसी भी चीज़ों की एनालिसिस करने के लिए हमारे, ठीक है। तो ये दो फेज में इसकी स्टडी हमारी होगी, एक कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजंस के वर्ड्स जो फिलोसफिकल टर्म हमारा होगा, और एक हमारे इस भारतीय संविधान के बनाने के पीछे नेताओं का जो हमारा दर्शन काम कर रहा था ओ है, ठीक है। तो इसमें देखो दे रहा कि भेदभाव और जो आ, ये the dream of India that has eliminated inequality was shared by doctor Bhimrao Ambedkar, B R Ambedkar. Doctor Ambedkar के मन में भी ये बात था कि भेदभाव और गैर बराबरी मुक्त भारत का सपना उन्होंने संजो रखा था और उन्होंने भारतीय संविधान के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तुमको पता होना चाहिए, ड्राफ्टिंग कमेटी के मेंबर थे, वो जो भी कानून बन रहे थे उसके एक्चुअल ड्राफ्टिंग करने वाले वही थे। और इस कार्य के लिए बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को संविधान पुरुष कहा जाता है और इनके बर्थडे चौदह अप्रैल को हम लोग पूरे भारत में संविधान दिवस के तौर पर मनाते हैं। असमानता कैसे दूर की जा सकती है, इसके बारे में उनके विचार जो थे दूसरों से काफ़ी अलग थे। और उन्होंने इस नज़रिए को काफ़ी मतलब बिटरली, है ना, oftenly bitterly criticise Mahatma Gandhi and his vision. इन्होंने इसकी काफ़ी कटु, गांधी और उनके नज़रिए को काफ़ी कटु आलोचना भी की इन्होंने, जिसको हम लोग बिटरली क्रिटिसाइजेशन कहते हैं। संविधान सभा में दिए गए उन्होंने अंतिम भाषण में उन्होंने अपनी चिंताओं को बहुत स्पष्ट ढंग से रखा था, जो इसमें तुम्हारा जिक्र कर भी रहा है। तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले गांधी से प्रारंभ करेंगे, जिसमें ड्रीम एंड दी प्रोमिसेस की बात कर रहा है। इसमें कुछ भारतीय संविधान निर्माताओं की सूची जो मैंने कन्विंस किया छोटा सा करके, और इसके अलावा उन्नीस सौ इकतीस में उन्होंने अपनी एक यंग इंडिया जो पत्रिका निकाली थी महात्मा गांधी ने, उस संविधान उन्होंने उस ये पत्रिका में संविधान से उनकी क्या अपेक्षाएँ जुड़ी हुई थी, है ना, what he wanted the constitution to do, वो भारतीय संविधान से क्या चाहते थे, है ना, उन्होंने अपने सपने को, उन सपने का इजहार उसने उन्होंने किया था। तो हम लोग यहाँ देखेंगे कि ये गांधी के सपनों के भा, भारत और गांधी के सपनों के संविधान में कि किस किन व्यवस्थाओं का जिक्र हमारा किया गया था। तो आज हम लोग पूरा फोकस नेताओं के विचारों पर ही करने वाले हैं कि कौन-कौन से वो आइडियोलॉजी थी जो कहीं ना कहीं देश के संवैधानिक निर्माण प्रक्रिया में भाग लेने के लिए काफ़ी थी। तो इसमें दे रहा है शुरू में ही कि I shall strive for a constitution which will release India from all thraldom and patronage, है ना। ये कह रहा है कि मैं भारत के लिए एक ऐसा संविधान चाहता हूँ जो उसे गुलामी और अधीनता से मुक्त करे। मतलब तुमको पता होना चाहिए कि देश हमारा मोहम्मद बिन कासिम के हमला जो था हमारा सत्रह सौ सात सौ बारह का मुसलमानों का, इसके बाद में एक हज़ार सालों तक हम मुसलमानों के चंगुल में फंसे रहे। जब मुसलमानों से छुटकारा मिली तो कहीं ना कहीं अंग्रेज़ों के चंगुल में फंस गए। तो महात्मा गांधी का सपना था कि एक ऐसा संविधान बने जो सही मायने में आज़ादी दिलाए, जिसको पूर्ण स्वराज्य की बात उन्होंने कही थी। इसके बाद में कह रहे हैं कि I shall work for an India in which the poorest shall feel the it is their country in whom making they have an effective voice as an India in which there shall be a high class and low class of people. इनका सपना था कि मैं ऐसे भारत के लिए प्रयास करना चाहता हूँ जिसमें सबसे गरीब व्यक्ति को भी अपना माने और लोगों को देश के बनाने में उसकी अपनी भागीदारी भी सुनिश्चित लगे ऐसा, और ऐसे भारत जिसमें लोगों के उच्च वर्ग और निम्न वर्ग में कोई अंतर न रह जाए। मतलब जो एक तरीके से समझो कि ये मार्क्स का सिद्धांत था, मार्क्स का सिद्धांत था जो वर्ग विहीन समाज का, है ना। तो इस वर्ग विहीन समाज में वो जाति में ये आर्थिक स्तर के बंधन को नहीं मानते थे। तो गांधी तो एक कदम और कहीं आगे, जिसमें higher class and lower class की जो बात इसमें की गई है, तो अर्थ के साथ साथ में जाति संदर्भ से भी इनका संबंध है। चूँकि हमारे भारत में जो हेट्रोजीनियस सोसाइटी, हेट्रोजीनियसनेस जो पाई जाती है, जहाँ पर बहुविविधता वाले समाज पाए जाते हैं, जहाँ पर जाति की बहुत बड़ी सच्चाई है, जहाँ पर जाति के नाम पर भेदभाव कॉमनली होते रहते हैं। तो इसके बाद में गांधी का ऐसा कहना था कि हम ऐसे भारत जिसमें सभी नशीली चीज़ों का समुदाय के लोग पूरी मेल जोल के साथ में रहें, आपस में मिलजुल करके रहें, जिसमें हमने पिछले दिन चर्चा किया भी था कि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई वाला बात है, आपस में सब भाई भाई, जाति का कोई ये न रह जाए। उन्होंने अछूतों को और ये दलित समाज के लोगों को उन्होंने आ, आ, ये हरिजन कहा था ऐसा। तो ये काफ़ी मिलजुल करके रहने की बात इन्होंने की थी और कहीं ना कहीं गांधी के ही सपने के कारण अनटचेबिलिटी और अंबेडकर के सपनों के कारण लाया गया कि इस पर रूल आर्टिकल सेवनटीन जो हम लोग का है। इसके बाद में ऐसे भारत में जहाँ पर छुआछूत की कोई भेद ना हो, शराब और नशीली चीज़ों के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए। ये भारतीय संविधान के मतलब एक तरीके से सोच की जो डायरेक्टरी है उसमें इस बात का जिक्र किया गया है कि शराब भी एक हमारा नशीली वस्तु है या जो भी इस तरीके का जिससे लोगों के दिमाग विकृत हमारे हो सकते हैं, उसको रोका जाए, उसकी कोई जगह नहीं होनी चाहिए। औरतों को भी मर्दों जैसे अधिकार होने चाहिए, मैं इससे कम पर संतुष्ट नहीं होऊँगा। और उन्होंने जेंडर को भी बैलेंस करने का प्रयास किया, जहाँ पर जिस समाज में हमारे स्त्री और पुरुष है ना के बीच में कोई भेद न रह जाए। आज तो देखो कि आ, हमारे भारतीय संविधान की मूलात्मा में स्त्री और पुरुषों के समानता देने के साथ साथ में हम थर्ड जेंडर की भी चर्चा कर रहे हैं, जिसमें ट्रांसजेंडर जो हमारे होते हैं उनको भी हम संवैधानिक और ये लीगल राइट प्रोवाइड कर रहे हैं कि जो थर्ड जेंडर हमारा है, ट्रांसजेंडर, जिसको ये नपुंसक में गिनती जिसकी होती है, उसकी भी एक सामाजिक स्वीकार्यता, सोशल एक्सेप्टेंसी हमारे समाज में दी गई है। तो ये कहीं ना कहीं सोशल बैलेंस फैक्टर के लिए एक बहुत बड़ा हमारा आ, ये रोल प्ले करने वाला इशूज़ है, जो गांधी के सपनों में इन बातों का जिक्र हमारा स्पष्ट तौर पर देखने को तुमको मिलता है। इसके बाद में नेक्स्ट है, यहाँ आ जाओ, जो अंबेडकर के मन में जो था, ये गैर बराबरी और भेदभाव से मुक्त भारत का सपना इन्होंने देखा था और इनका रोल काफ़ी इम्पोर्टेंट था संविधान निर्माण में। ये ड्राफ्टिंग कमेटी के मेंबर थे। असमानता कैसे दूर की जा सकती है, इनके विचार दूसरों से काफ़ी अलग थे और चूँकि वो खुद अंबेडकर जो थे ना, डोम जाति से बिलोंग करते थे और उन्होंने सामाजिक तौर पर जो एक सोशल एक्सक्लूशन जो अपवर्जन का टर्म आता है, जहाँ पर समाज जो होता है अस्वाभाविक तौर पर किसी जाति समुदाय विशेष के लोगों को नीचा दिखाने का प्रयास करता है या उसके साथ में मिसबिहेव करने का प्रयास किया जाता है, तो इसकी वो कहीं ना कहीं भुक्तभोगी थे। उनके साथ ऐसी घटनाएँ हमारी होती थी। और तुमको पता होना चाहिए, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने इतना बड़ा संविधान बनाने के बाद भी, भी समानता उनको जब नहीं प्राप्त हुई तो उन्होंने उम्र के अंतिम पड़ाव में बौद्ध धर्म अपना लिया था। उस उनका विश्वास जो था ना, हिंदू धर्म से उठ गया था। क्योंकि हमारे देखो हिंदू धर्म में अच्छाइयाँ बहुत सारी हैं, लेकिन हमारे हिंदू जो धार्मिक व्यवस्था है उसमें बहुत सारे ऑर्थोडॉक्स, जिसको हम लोग बोलते हैं माइनिया, ऑर्थोडॉक्स माइनिया का मतलब काफ़ी मतलब जटिलताएँ या उसमें ऐसा कह सकते हैं कि मानसिक पिछड़ेपन देखने को मिलता है, जहाँ हम जाति के नाम पर लोगों से भेद करते हैं, उसमें छुआछूत की भावना है या जाति पर सुपीरियरिटी और इन्फीरियरिटी का। जबकि इसके इतर अगर हम बौद्ध या अन्य धर्मों को देखते हैं तो ये सभी धर्मों को, सभी व्यक्ति, सभी जाति समुदाय के लोगों को आपस में मिल कर के रहने की बात करता था, मानवता का संदेश मैंने उन्हें देता था। और बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को लगा कि हमारा जो अपना धर्म हिंदू है, ये हमारे साथ उम्र के अंतिम पड़ाव पर भी ये पक्षपात कर रहा है, तो उन्होंने इस धर्म को ही बदल दिया। और प्राय तुम देखोगे कि जो दलित समुदाय के जो बड़े लीडर्स होते हैं ना, वो बड़े पदों पर पहुँच जाने के बावजूद भी ना जीवन भर इस आ, मतलब आ, एक कटुता से वो उनका परिचय टाइम टू टाइम होते रहता है, जहाँ पर एक बहुत बड़ा मतलब मानसिक आघात उनको पहुँचता है। तो इससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि जो अन्य दलित होंगे हमारे दलित वर्ग में जो सबसे जो समाज की जो निचले पायदान पर बैठे लोग होते हैं, जो जिनका जाति संदर्भ से भी हमारा लेना देना है, जैसे डोम हो गए, होलकर हो गए, धोबी हो गए, चर्मकार जिसको कोबलर हम लोग बोलते हैं, है ना, ऐसे लोग। यानी कि इन्हीं को लोगों को ना गांधी ने हरिजन सूचित किया था। मतलब हरिजन समुदाय में या शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स में जो आते हैं ना, उनको तुम काउंट कर सकते हो। तो संविधान सभा में दिए गए अंतिम भाषण में उन्होंने अपनी चिंताओं का स्पष्ट ढंग से रखा था, जो आपका यहाँ पर दे रहा है 26 जनवरी 1950 को, जब ये देश संवैधानिक व्यवस्था का प्रारंभ हो रहा था। ठीक है, तो इसमें तुम देख सकते हो। हाँ देखो, तो इसमें जो एड्रेस उन्होंने किया था 126 ऑफ जनवरी 1950, we are going to enter the life of contradiction. तो इन्होंने कहा था कि 26 जनवरी 1950 को हम विरोधाभासों के भरे जीवन में प्रवेश करने जा रहे हैं। अब देखो, ये शब्द से ही क्लियर है कि वो भारतीय संविधान बनने के बावजूद भी उसके इम्प्लीमेंटेशन को लेकर के कितने ज़्यादा भयभीत थे। ये ये कोई आम दलित की कहानी नहीं है, ये वो दलित हैं जिन्होंने संविधान को बनाया, जिन्होंने संविधान में ऐसे कमज़ोर और छुआछूत और जो निम्न जाति के लोगों को उत्थान करने की जो बात उन्होंने सोची थी, है ना, तो उसके बारे में बनाने वाले लोग ही इतने भयभीत थे। उनको पता था कि कानून तो बन गया है, लेकिन इसके लागू होने के चांसेस हमारे कम दिखाई देते हैं, या लागू हो भी गए तो इसका मतलब एक मेल प्रैक्टिसेस देखने को तुमको मिलेगा। इसमें दे रहा है कि राजनीति के मामले में हमारे यहाँ समानता होती होगी, पर आर्थिक और सामाजिक जीवन असमानताओं से भरा होगा। मतलब राजनीति में इनका मानना था कि वहाँ पर पॉलिटिकली तो ऐसा हो जाएगा कि चलो वर्ग प्रतिनिधित्व की जो बातें हमारी होगी तो वहाँ पर दलितों को आ, ये जगह दे दी जाएगी, प्रतिनिधित्व तो प्रदान कर दी जाएगी, लेकिन उनको इस बात का डर था कि हमारे देश में जो आर्थिक समानता और सामाजिक जीवन में जो सोशल जस्टिस की जहाँ तक बात है, इक्वलिटी की बातें हैं, इसमें बहुत ज़्यादा असमानता देखने को हमारे मिलेगी। जरा कि राजनीति में हम एक दूसरे के वोट और हम हर वोट के समान महत्व के सिद्धांत को भी मान लेंगे, और लगभग देश में है भी। लेकिन जहाँ इम्प्लीमेंटेशन की बात है तो तुम देखो कि गांव समाज में छोटी मोटी बातों पर दलितों को पीटा जाता है, दलितों के साथ मिसबिहेव किया जाता है, या उसके मूल अधिकारों के साथ में कहीं ना कहीं एक, एक अतिक्रमण हमारा होता है। तो समान जो व्यक्ति को एक व्यक्ति को एक वोट का अधिकार भी हमारा प्रदान कर दिया गया, लेकिन उसके जब इम्प्लीमेंटेशन की बारी आती है तो वहाँ पर उसे कहीं ना कहीं समाज के दबंग प्रवृत्ति का हमारा सामना करना पड़ता है। तो जिसमें दे रहा है कि अपने सामाजिक और आर्थिक जीवन में हम अपने सामाजिक और आर्थिक ढांचे के कारण ही एक व्यक्ति एक वोट के सिद्धांत का नकारना जारी रखेंगे। वही बात हुआ, जो आर्थिक हैसियत किसी व्यक्ति की कमज़ोर होगी तो उसके साथ में गांव के दबंग समाज के जो लोग हैं वो मतलब ज़्यादतियाँ करेंगे। सामाजिक तौर पर देखा जाए तो समाज की जो अग्रणी जातियाँ हमारी होती है, जिसको फॉरवर्ड क्लास हम लोग कहते हैं, वो उसकी सामाजिक हैसियत का कहीं ना कहीं मजाक उड़ाएंगे और ये उसके एक व्यक्ति एक वोट के सिद्धांतों को कहीं ना कहीं रिफ्यूज़ करेंगे, उसको टॉर्चर करने का प्रयास हमारा करेंगे। और इस विरोधाभासपूर्ण जीवन में कितने लंबे समय तक जीते रहेंगे इसका कोई मतलब आ, अंत नहीं है। अब कितने दिनों तक जीते रहेंगे ये लाइन को समझना है तो तुम वर्तमान में भी देखोगे कि बिहार सरकार ने एक कानून लाया है, कल परसों की बात है, कि कोई भी दलित व्यक्ति का अगर मर्डर हो जाता है, है ना, तो उस दलित व्यक्ति के जो आश्रित हैं उसको एक सरकारी नौकरी दी जाएगी। अब इसी से अंदाज़ा लगाओ कि दलितों पर अटैक अभी भी कम हमारा नहीं हुआ है, नहीं तो जो दलित समुदाय के लोगों को इसकी एक हैसियत का आकलन तुम ऐसे कर सकते हो, आर्थिक और जो जातिगत जो हमारे सामाजिक असमानता का। तुम प्राय हमने देखा है कॉमनली कि अगर रिक्शा पुलर, कोई रिक्शा चलाने वाला व्यक्ति या चतुर्थ वर्गीय स्तर के कर्मचारी जो हमारे होते हैं, उम्र में वो पचपन छप्पन सालों के होते हैं, है ना, उनको लोग तुम ताम करके संबोधित करते हैं। तो पचपन साल का व्यक्ति का सामान्य तौर पर अगर कहीं गली मोहल्ले में तुमको मिलेगा, अगर वो रिक्शा ना चला रहा हो, लॉरी नहीं चला रहा हो, ऑटो नहीं चला रहा हो, इस तरीके के कार्य मतलब ना कर रहा हो, तो क्या तुम्हारी हैसियत है जो उसको तुम ताम कर दोगे? लेकिन नहीं, तो उसकी आर्थिक हैसियत के कारण ही उसके काम के जो प्रोफाइल हैं उसको देख करके तुम्हें लगता है कि निम्न वर्ग के लोग हैं। ये हमारी समाज की एक मानसिकता ऐसी है। तो पचपन छप्पन साल के लोगों को भी लोग ना तुम करके संबोधित करते हैं, तो उसकी जो भावना को कहीं ना कहीं ठेस पहुंचाने जैसा हमारा होता है। एक दूसरा है कि काम के जो हमारा जो प्रोफाइल होता है, अब जैसे मान लो कि गली में जो स्वीपिंग करने के लिए आता है, अब स्वीपिंग करने में वो पैंतीस साल का है, चालीस साल का है, उसको पच्चीस साल का लड़का, बाईस साल का लड़का तुम ताम करके संबोधित करता है, उसको पैसे देता है। या उसमें जो मैंने तुमको बताया कि जो अनुसूचित जाति के वर्ग के लोगों को जो बिहार में प्रोविजंस नीतीश जी ने लाया है कि उसके मर्डर हो जाती है, पेपर में प्राय से देखोगे तुम लोग घटनाएं आती रहती न्यूज़ व्यूज़ में कि दलित वर्ग के लोगों को पीटा गया है पोल में बाँध करके और उसको यूरिन तक लोग पिलाते हैं। मतलब अब सोचो कि इस समाज में इतना बड़ा अभी भी भय नहीं लोगों का, जबकि इसके लिए S C S T act बना हुआ है, उस सब के लिए हरिजन थाने की व्यवस्था की गई है। इसके बावजूद भी उनके ऊपर में जुल्म की जो फहरिस्त है काफ़ी लंबी है, वो कम होने का नाम हमारा नहीं ले रहा। तो ये अंबेडकर इसी कारणों से वो भयभीत थे, ठीक है। इसके बाद में इस विरोधाभासपूर्ण जीवन कितने लंबे समय जीते रहेंगे और हम अपने सामाजिक और आर्थिक जीवन में कब तक समानता को नकारते रहेंगे। अगर यह नकारना ज़्यादा लंबे समय तक चला तो हम अपने राजनीतिक लोकतंत्र को ही संकट में डाल देंगे। और कहीं ना कहीं आज वर्तमान में तुम देख भी सकते हो, संकट तो मंडरा ही रहा है हमारा, है ना। क्योंकि जब देश में ऐसी व्यवस्थाएँ और ऐसी शक्तियाँ जहाँ पर दमन और शोषण की राजनीति करती रहेगी तो स्वाभाविक है कि उसका प्रतिकार टाइम टू टाइम होते रहेगा। और हमारे बिहार में तो ये इसका एक तरीके से समझो कि एक तरीके का लैब है, यहाँ जो भी घटना होती है उसका पुनरावृत्ति होती रहती है। एक बार ऐसा हुआ था कि दलित समुदाय को तो छोड़ो, बिहार जो था जातिगत नरसंहार के लिए प्रसिद्ध हो चुका था, जहाँ पर बहुत चर्चित तुम्हारा बाथे नरसंहार का नाम तुम लोगों ने सुना होगा। वहाँ पर बैकवर्ड और फॉरवर्ड जो क्लास के जो जाति थी उसमें अनुसूचित जाति भी नहीं थी, केवल पिछड़ी जातियाँ जो थी ना, अगड़ी जाति के लोगों को मारते थे, अगर अगड़ी जाति के लोग पिछड़ी जातियों को मारते थे। यहाँ पर तुम लोगों ने सुना होगा ये एमसीसी का, है ना, जहाँ पर माओवादी कम्युनिस्ट जो हमारे विचारधारा के जो दलित समुदाय के लोग थे, ये तथाकथित तौर पर ऐसी जो सवर्ण सेनाएँ थी हमारी, उसके साथ में कंट्राडिक्शन, विरोधाभास और कॉलिजन टाइम टू टाइम हमारा होते रहता था। और देश में, राज्य में खून की नदियाँ बहती थी। एक दौर था संतानवे अंठानवे का, नब्बे का दशक, है ना। तो ये अपने आप में बताने के लिए काफ़ी हमारा है। या पिछले दिनों तुम लोगों ने देखा होगा, एक आई थी मूवी बिहार में ही, क्योंकि इसको जानने समझने का अगर हम प्रयास करते हैं तो सबसे पहले हम इस बात को देखेंगे कि अपने समाज की ही घटनाओं को जिक्र करें तो तुम्हें पता चलेगा कि ये किस प्रकार से भेदभाव हमारा होता है। एक आई थी मूवी हमारी दशरथ मांझी, उसमें भी उस दशरथ मांझी मूवी में मांझी हमारे ट्राइबल कम्युनिटी से होते हैं। या वर्तमान में देखो ना जी, हमारे बिहार के जो सीएम हैं, पूर्व सीएम जीतन राम मांझी, वो अपना दर्द कितना बार बयां कर चुके हैं कि अभी भी हमारे समाज में सामंतवादी मोड के लोग हैं जो मुख्यमंत्री बनने के बावजूद भी मैं कंफर्ट फील नहीं करता हूँ और कहीं ना कहीं एक इन्फीरियर फीलिंग हमारे अंदर में रहती है। तो ये बड़े-बड़े पदों पर बैठे हुए लोगों की जब ये घड़ी हालत है, इससे तुम अंदाज़ा लगा सकते हो कि अंबेडकर किन सामाजिक और आर्थिक और इस प्रकार के असमानताओं को लेकर के चिंता उन्होंने जाहिर किया था, ठीक है।
तो नेक्स्ट है तुम्हारा नेहरू के सपनों का भारत या संविधान, जिसमें इन्होंने ये जिक्र किया था, long years ago we made a tryst of destiny, है ना, and now the time comes when we shall redeem our pledge and not wholly और on all fully measures but very substantially at the stroke of the midnight hour and when the uh, world sleep, India will awake of life of the freedom. इनका कहना था कि बरसों पहले हम अपनी जो नीति के साथ साक्षात्कार किए थे, मतलब जो ये बात यहाँ पर हो गई कि जब आज़ादी की लड़ाई ये लड़ रहे थे, इनके ऊपर में जुल्म होते थे, ज़्यादतियाँ होती थी। तुमको पता होगा कि जालियांवाला बाग हत्याकांड हो, इसके बाद में भगत सिंह, सुखदेव वगैरह का, चंद्रशेखर आज़ाद का जो खुदीराम बोस वगैरह के साथ में जो ये कानूनी तौर पर ज़्यादती करके उनको डिस्ट्रॉय कर दिया गया ऐसे क्रांतिकारियों को, या पकड़ पकड़ के टाइम टू टाइम गांधी को, नेहरू को, तमाम लोगों को जेल ले जाया गया, कितने लोगों पर लाठियाँ बरसाई गई। तो एक दमन और शोषण का तो चक्र हमारा उस गुलामी की दस्ता में था ही हमारा। तो उस विषम परिस्थितियों में, विषम हालातों में स्वाभाविक है कोई एक्सपेक्टेशन दिमाग में किसी नेता के रहा होगा। तो तेरा का हमने अपनी नीति के साथ साक्षात्कार किया था और वह वक्त आ गया है कि हम अपने वायदे पर अमल करें पूरी तरह या हर तरह से नहीं तो कम तो काफ़ी हद तक तो इसके बारे में सोचना ही चाहिए हमें कि घड़ियाँ जब ठीक मध्य रात्रि के तरफ बढ़ रही होती है और सारी दुनिया जब सो रही होगी, तब भारत एक के में एक नए जीवन की शुरुआत होगा और भारत हमारा आज़ाद हो जाएगा। इतिहास में कभी कभार ही सही एक ऐसा क्षण ज़रूर आता है जब हम पुराने परिवेशों को छोड़ करके, पुरानी व्यवस्थाओं को छोड़ करके नई चीज़ों के लिए प्रवेश करते हैं, और जब एक युग का अंत होता है तब लंबे समय से किसी राष्ट्र के दबी हुई आत्मा प्रस्फुटित होती है। ये घटना ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के चंगुल में आए हुए बहुत सारे देशों का था, जिसमें दक्षिण अफ्रीका भी था, अमेरिका भी था। इसमें तो दक्षिण अफ्रीका से ही जिक्र बार बार तुम्हारा कर रहा है, ठीक है। और ये कह रहा है कि उसकी जो दबी हुई जुबान थी वो प्रस्फुटित, प्रस्फुटित का मतलब होता है ओपन हो जाना, है ना, और उसको आवाज़ गूंजने लगती है। ऐसे पवित्र क्षण में हम अपने आप को भारत और उसके लोगों तथा उसके अधिक मानवता की सेवा में समर्पित करना चाहिए और यही हमारे लिए उचित है। अब सोचो कि उतना विषम परिस्थिति के बाद यदि तुम्हें कोई आज़ादी मिलती है तो स्वाभाविक ही तुम्हारे अंदर में एक मोरल, एक नैतिकता जाग उठती है कि अब हमें जनता के लिए समर्पित होकर के काम करना चाहिए और पीछे की सारी बातों को हमें भुला देना चाहिए। आज़ादी और सत्ता जिम्मेवारियाँ लाती है, है ना। इनका कहना था कि freedom and power bring responsibility.
भारत के संप्रभु लोगों के प्रतिनिधित्व करने वाली इस संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न सभा के ऊपर भी यह जिम्मेवारी है। और आज़ादी के जन्म से पूर्व हमारी पूरी प्रसव पीड़ा झेली है और इस क्रम में हुए दुखों का हमारा दिल भारी है। ये कह रहा है कि जैसे कि आज़ादी और सत्ता जो होती है जिम्मेवारियाँ लाती है और भारत के संप्रभुता चाहने वाले लोगों का प्रतिनिधित्व करने वाली इस सभा के ऊपर में जिम्मेवारी है। यानी कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली जो हमारी फॉर्म हुई थी, जो संविधान बनाने के लिए, उनके बारे में ज़िक्र कर रहा है कि भारत की संप्रभुता की रक्षा करने के लिए ऐसे संप्रभु मानसिकता वाले लोगों की जो जमघट हमारा इकट्ठा हुआ है, उनके ऊपर में एक बहुत बड़ी जिम्मेवारी आ पड़ी है। और दे रहा है आज़ादी के जन्म से पूर्व हमारे हमने पूरी प्रसव पीड़ा झेली है और इससे क्रम में हमारे दुखों से हमारा दिल भारी है। ये यहाँ पर प्रसव पीड़ा से संदर्भ हमारा होता है, एक माँ जब बच्चे को जन्म देती है उससे। तो एक तो होता है ना, जैसे मान लो कि माँ के गर्भ में जब बच्चा आता है तो वहाँ से लेकर के जन्म लेने की तक की पूरी प्रक्रिया नाइन मंथ से ऊपर का होता है हमारा। तो उस नौ महीने तक उसका मतलब रक्षा करना, उसके लिए सावधानियाँ बरतना और जो प्रसव पीड़ा का संदर्भ हमारा है कि उसके जन्म देने में जो एक माँ दर्द और पीड़ा सहती है हमारी, उससे, उस दर्द और पीड़ा से जो होता है आ, मन को, दिल को जो हमारा चोट पहुँचती है, उससे दे रहा कि दुख से हमारा दिल भारी है। ये नेहरू का सपना था। तो तुम देखते हो कि जब बच्चा जन्म ले लेता है, मुक्ति हो जाती है, तो वो एक आज़ादी सी महसूस होती है कि चलो ये हम, हमारी दायित्व थे और हम इससे मुक्त हो गए। तो तब जा कर के ना उस छोटे बच्चे से इतना प्रेम उस माँ को हो जाता है। मैंने पशुओं को भी देखा है कि उस बच्चे के पास कोई जाता है तो वो बहुत जोड़ों के उसके पीछे भागती है या उस छोटे से बच्चे को काफ़ी वो प्यार करती है है ना, जीभों से चाटती है, समथिंग कुछ भी करती है। तो ये दे रहा है कि हमारा दिल भारी है और इसमें कुछ दर्द अभी भी बने हुए हैं, फिर भी इतिहास अब बीत चुका है और भविष्य में सुनहरे संकेत दे रहा है। इनका कहने का मतलब है कि कुछ समस्याएँ अभी भी हमारे लिए देश की आज़ादी के देने के समय में कि इस प्रसव पीड़ा और दर्द सिकन के बाद में अभी भी कुछ संभावना, जैसे तुमको पता होगा कि देश के जब आज़ाद हुआ था हमारा तो टू नेशन थ्योरी आई थी जिसमें भारत और पाकिस्तान का। तो आज न मान लो कि हम सभी को लगता है कि चलो पाकिस्तान का विभाजन हो गया या बांग्लादेश बन गया, उधर मुसलमान लोग अलग चले गए तो चलो ये हम इस्लामिक टेरर से बच गए। और स्वभाव अच्छी बात भी हुई, साथ में रहते तो अच्छा भी नहीं होता, लेकिन उस दौर में ये घटना जो थी दर्द और पीड़ा को पहुँचाने वाली थी। तो ये कुछ दर्द अभी भी बने हुए हैं, it means that कि वही दर्द था।
कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी और जो ब्रिटेन के लोग थे, जो डिवाइड एंड रूल को प्रमोट कर रहे थे ना, अंततः हमारे देश को छिन्न भिन्न और खंडित करके चले गए। तो दे रहा है कि यह भविष्य बहुत आराम करने या सुस्ताने का नहीं है, बल्कि यह उन वायदों को पूरा करने के लिए निरंतर प्रयास करने का है, जिन्हें हमने अक्सर किया है और उनके शपथ हम आज भी लेंगे। और इसी विचारधारा से ना प्रभावित होकर के जवाहरलाल नेहरू ने एक नारा दिया था कि आराम जो है ना हराम है। दे रहा है कि भविष्य अब बहुत आराम करने या सुस्ताने का नहीं है, बल्कि यह वादे को पूरा करने के लिए निरंतर प्रयास करने का है। यानी कि अब आराम करना जो है ना हरामखोरी करने जैसा है। तो ये नारा जो था ना कि आराम हराम है, ये वहीं से आया था। अक्सर जो ये हम लोग करते चले आ रहे हैं उसको करने के लिए हम आगे शपथ लेकर के आगे बढ़ें। भारत की सेवा करने का अर्थ है दुख और परेशानियों में पड़े लाखों करोड़ों लोगों की सेवा करना, है ना। ये कांग्रेस का सपना था। कांग्रेस ने देश की आज़ादी की लड़ाई में बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया, चाहे बड़े नाम नेहरू हो, पटेल हो, अंबेडकर हो, नेताजी सुभाष चंद्र बोस हो, बहुत सारे बड़े लोगों ने कंट्रीब्यूशन दिया था। और हर एक पॉलिटिकल पार्टी आज वर्तमान में भी देखोगे सब मित्रों, बंधुओं, भाइयों कह के आते हैं सेवा करने के लिए ही। अलग बात है कि आकर के मेवा खाने लगते हैं। तो कांग्रेस के प्रारंभिक विचारधारा हमारी यही थी, लेकिन बाद में इसमें समय के साथ में मोरालिटी डाउन होने लगी और तमाम प्रकार की ऐसी बातें तुमको देखने गए। आज वर्तमान में देखो मोदी जी भी तो यही कहते हैं कि मैं रोज़गार दूंगा, व्यवसाय दूंगा। रोज़गार मांगने जाते हैं हम लोग तो कहते हैं कि पकौड़ा तलिए, है ना, और अपनी लंबी लंबी गाड़ी और लंबी लंबी दाढ़ी बढ़ा के चलते रहते हैं। तो देश की जनता के दुख दर्द से कुछ लेना देना ये लोग को है नहीं, लेकिन चलो ड्रीम के तौर पर ही सही दिखाने का तो प्रयास करते हैं। इसका अर्थ है कि हमें पोवर्टीज़ है ना, दरिद्रता का अंत होना चाहिए, जहाँ पर अज्ञान का कोई जगह ना हो, है ना, सारे देशवासी बुद्धिजीवी हों, और बीमारियों का भी अंत होना चाहिए, और अवसर की समानता हमारी होनी चाहिए, यानी कि अवसर की असमानता का हमारा अंत होना चाहिए, ठीक है। यहाँ देखो दे रहा कि इनइक्वलिटी ऑफ द अपॉर्चुनिटी, इसको भी हमारा समाप्त करना चाहिए, मतलब सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलना चाहिए। और हमारे युग के महानतम आदमी की कामना हर आंख से आंसू पोंछने की है। वो गांधी से संबंधित इसका संबंध रहा है। गांधी भी किसी देश के वासी को ना रोते हुए देखना नहीं चाहते थे। और बहुत हद तक संभव है कि यह काम हमारे भर से पूरा न हो पर अपने लोगों को आंखों में आंसू है, कष्ट तो हमारा काम खत्म नहीं होगा। यानी कि जब हम समाज के अंतिम पायदान पर बैठे हुए व्यक्ति के, हर एक व्यक्ति के आंसू को अगर हम नहीं पोंछ सकते हैं, तब तक हम चैन से नहीं बैठेंगे। तो नेक्स्ट इसमें आगे है तुम्हारा संविधान का दर्शन, तो वो अगले वीडियो में तुम्हारा होगा, क्योंकि थोड़ा सा डिटेल्स होने के कारण थोड़ा सा लंबा हो जाता है हम लोग का, तो ये भी तुम्हारा चालीस मिनट के आसपास में सैंतीस अड़तीस मिनट का हो गया। तो देखो ये हमने तीन महान पुरुषों के आइडियोलॉजी से तुम्हें परिचित कराया, जिसमें महात्मा गांधी थे, अंबेडकर थे और नेहरू थे। तो ये महात्मा गांधी, अंबेडकर और नेहरू से तुम अंदाज़ा लगा सकते हो कि हमारे देश के, अब कितनी अच्छी अच्छी बात है। चालीस मिनट से तो हम लोग ऐसा मतलब बात कर रहे हैं जिसमें रियल कम और आइडियलिस्टिक ज़्यादा लग रहा है। आइडियल है लेकिन आइडियलिस्टिक है, मतलब एक यूटोपियन टर्म आता है कि संविधान बनाते समय हमारे देश के महान जो नेता थे और जो लीडर्स थे, इतने बड़े सपने दिखाए कि लग रहा है कि इससे बढ़िया आदर्श राज्य कुछ हो ही नहीं सकता है। लेकिन अगर ज़मीनी तौर पर देखा जाए तो चाहे हम सामाजिकता, सामाजिक न्याय की बातें करें वो भी फेल, आर्थिक न्याय की बातें करें वो भी फेल। अरे न रोजी है, न रोज़गार है, न व्यवसाय है, न सुरक्षा है, न सिक्योरिटी है, न सामाजिक तौर पर जो एक वंचित समूह का जो डिस्पैरिटीज़ जिसको हम लोग कहते हैं या डिप्रेस्ड कहते हैं, उसमें भी हम ट्रीट नहीं कर पाते हैं। सांस्कृतिक तौर पर देखा जाए तो भेदभाव हमारे यहाँ, लौंगिक भेदभाव आज भी हमारे समाज में है, है ना। तब तो ये चाइल्ड मैरिज और डॉरी वगैरह पर जो बैन करने की बात हो रही है, शराब वैसे ही लोग पी रहे हैं। तो ये हमारे अब सोच लेने से और उसको करना दोनों में काफ़ी अंतर है। लेकिन चलो, हमारे देश की संवैधानिक संस्था को बनाने वाले लोगों की जो विचारधारा इस प्रकार की थी, तो ऐसे समाज बनाने की बात हमारी की गई थी। तो ये नेताओं की आइडियोलॉजी थी और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के वर्ड की जो आइडियोलॉजी थी ना, इसका हम लोग एक बार अगेन नेक्स्ट फेज में इसका एनालिसिस करेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। इसको देखो, सुनो, समझो, और यदि कहीं कोई दिक्कत आती हो तो any you can ask any questions. Okay Babu.